हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम फिर आपके सामने आ चुके हैं अपने एक जानदार, शानदार, धमाकेदार देसी TRICK के साथ। तो बच्चों, मैं मनोहर आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल KGF JUNCTION पर। तो मेरे प्यारे बच्चों, आपने बौद्ध धर्म के बारे में तो सुना ही होगा, जिसकी स्थापना किसने की थी, जिसके संस्थापक कौन थे, गौतम बुद्ध या महात्मा बुद्ध, कुछ भी कह लो। लेकिन आपको क्या पता है कि पहली बौद्ध संगीति कहाँ हुई थी? तीसरी बौद्ध संगीति के टाइम राजा कौन थे? क्या आपको ऐसे सवालों का जवाब पता है? तो बच्चों, आज जो अब हम अपने टॉपिक में पढ़ेंगे वो वही पढ़ेंगे, बौद्ध संगीति। और आज हम इस तरीके से पढ़ेंगे कि ये TRICK ना आपने कभी पहले देखी होगी ना कभी सुनी होगी। तो चलिए बच्चों, बिना किसी देरी के अपनी आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है बौद्ध संगीति। जैसे कि आपको पता भी है कि महात्मा बुद्ध, जिनको बौद्ध धर्म का संस्थापक कहा जाता है, इनकी मृत्यु के जस्ट बाद ही जो इनके उपदेश थे उसको इकट्ठा करने और उनका पाठ करने के लिए लोग महासभा और सम्मेलन करने लग गए। इसी महासभा और सम्मेलन को बौद्ध संगीति कहा जाता है। तो सबसे पहले हम सिंपल तरीके से देखेंगे कि जो बौद्ध संगीति है वो कितनी बार हुई थी। तो जो बौद्ध संगीति है आपकी चार बार हुई थी। मेनली आपकी कितनी बार हुई थी? चार बार। जो आपकी सबसे पहली बौद्ध संगीति है, देखिए ये है स्थान, उस बौद्ध संगीति में अध्यक्ष कौन थे और यहाँ पे उनके शासक। तो जो पहली बौद्ध संगीति हुई थी वो हुई थी राजगृह में। उस टाइम अध्यक्ष थे महाकश्यप और उस टाइम शासक, मतलब किसका शासन था? अजातशत्रु का। इसके बाद हुई हमारी दूसरी बौद्ध संगीति। दूसरी बौद्ध संगीति हुई थी आपकी वैशाली में। अध्यक्ष कौन थे? सबाकामी और शासक थे कालाशोक। जो हमारी तीसरी बौद्ध संगीति हुई बच्चों, वो हुई थी पाटलिपुत्र में। इसमें अध्यक्ष थे मोगलीपुत्र तिस्स और शासक कौन थे? अशोक। इसके बाद हुई चौथी बौद्ध संगीति जो कि हुई कुंडलवन में। इसके अध्यक्ष थे वसुमित्र और उपाध्यक्ष थे अश्वघोष और शासक कौन थे? कनिष्क। बच्चों, हमारी TRICK के लिए पहले आपको सिंपल सिंपल तरीके से नाम पढ़ने पड़ेंगे, ठीक है। एक और मैं बात बता दूं आपको कि जो शुरू की तीन बौद्ध संगीति हुई थी ये हुई थी आपकी बिहार में। ये कहाँ हुई थी बच्चों? आपकी बिहार में। और जो कुंडलवन है ये आपका है कश्मीर, ठीक है बच्चों। तो पहले आप इन नामों को पढ़िए, फिर हम चलते हैं अपनी TRICK की ओर। तो बच्चों, हम पढ़ेंगे सबसे पहले अपनी पहली TRICK। जो हमारी पहली TRICK है बौद्ध सभा को याद करने के लिए, हमारी पहले TRICK का नाम है राजगृह में महाराजा आजा। जी हाँ बच्चों, राजगृह में महाराजा आजा। ठीक है बच्चों, तो इसमें राजगृह, देखिए जो हमारा हमेशा पहला वर्ड होगा, मैं आपको पहले बता दे रहा हूं आपको कि जो हमारा ये पहला वर्ड होगा ये दिखाएगा किसको, स्थान को। जो दूसरा वर्ड होगा ये दिखाएगा अध्यक्ष को, और तीसरा वर्ड दिखाएगा कि उसमें शासक कौन था। तो जैसे देखिए राजगृह, इसके नाम से पता चल रहा है कि पहली बौद्ध संगीति कहाँ हुई थी, राजगृह में। महाराजा, महाराजा से आपको फट से नाम, नाम ध्यान आ जाएगा कि महाराजा से होगा, क्या होगा, महाकश्यप। ठीक है, और आजा से आपको ध्यान आ जाएगा क्या, अजात शत्रु। तो आपको ध्यान आ जाएगा कि पहली बौद्ध संगीति कहाँ हुई थी बच्चों, राजगृह में। उस टाइम अध्यक्ष कौन थे, महाकश्यप, और शासक कौन था, अजात शत्रु। तो पहली TRICK का नाम है राजगृह में महाराजा आजा। अब बढ़ते बच्चों उसकी दूसरी TRICK की ओर। जो हमारी दूसरी TRICK है, आपने देखा भी, तो हमारी दूसरी TRICK का नाम है बच्चों, बड़ा बेहतरीन नाम है। क्या बोला है हमने इस नाम को, वैशाली सबका काल है। जी हाँ बच्चों, वैशाली सबका काल है। तो मैंने पहले बताया था आपको कि जो हमारा पहला नाम होगा ये हमेशा किसको दिखाएगा, स्थान को। तो किस स्थान पर हुई थी, वैशाली में। सेकंड वर्ड अध्यक्ष को, सबका, सबका से आपको ध्यान आ जाएगा सबाकामी। आप बस एक बार बच्चों नाम पढ़ लोगे ना, सिर्फ एक बार, तो उससे आपको ये चीज़ याद हो जाएगी। और काल, काल से आपको ध्यान आ जाएगा कालाशोक। तो समझे बच्चों मैं TRICK को कि दूसरी TRICK है वैशाली सबका काल है। ये वर्ड देखते ही आपको नाम याद आ जाएगा दो से तीन बार पढ़ने पे। तो ठीक है बच्चों, अब चलते हैं अपनी तीसरी संगति की ओर। जो तीसरी संगति की TRICK है हमारी, ध्यान से देख लीजिए। तीसरी TRICK का नाम हमारी पटाओ, जी हाँ, पटाओ मोगली अशोक को। जी हाँ बच्चों, पटाओ मोगली किसको, अशोक को। तो फिर से वही बात, जो हमारा पहला वर्ड है पटाओ, आपको ध्यान आ जाएगा पटाओ से क्या आ जाएगा, पाटलिपुत्र, जिसको आज के टाइम में पटना के नाम जानते हैं, पाटलिपुत्र। पटाओ से ध्यान आ जाएगा पाटलिपुत्र। मोगली, मोगली से आपको ध्यान आ जाएगा मोगलीपुत्र। इस टाइम अध्यक्ष कौन थे बच्चों, मोगलीपुत्र। और अशोक, यहां तो नाम लिखा हुआ है, किसके शासनकाल में हुई थी बच्चों, अशोक के शासन काल में। तो बच्चों आपको हमारी शुरू की तीन TRICK समझ में आई। पहली की TRICK क्या थी? राजगृह में महाराजा आजा। दूसरी वैशाली सबका काल है, और तीसरी पटाओ मोगली अशोक को। तो इन तीनों को नोट कीजिए बच्चों। फटाफट चलते हैं अपनी चौथे TRICK की ओर। तो बच्चों आज की जो हमारी चौथे और लास्ट TRICK है, ये देखिए, ये हमारी TRICK क्या है, इसको हमने कहा है कि कुंडल। क्या बच्चों? कुंडल, मित्र और अश्व। अश्व मीन्स घोड़ा, कुंडल माने जो कान के कुंडल होते हैं। तो कुंडल, मित्र और अश्व किसका है? तो कनिष्क का है। किसका है बच्चों? कनिष्क का है। तो देखिए फिर से आपको ध्यान देगा, कुंडल वर्ड आते ही कि किस स्थान पर हुई थी? कुंडल वन में। मैंने आपको पहले ही बताया था अभी कि इस टाइम दो अध्यक्ष थे, जो वसुमित्र था वो था अध्यक्ष और अश्वघोष था उपाध्यक्ष। तो मित्र से आपको नाम ध्यान जाएगा वसुमित्र, और अश्व से आपको ध्यान आ जाएगा अश्वघोष। और किस किसके शासन में हुई थी? तो कनिष्क, नाम दे ही रखा है। तो समझ बच्चों हमारी चौथी TRICK को, कुंडल, मित्र और अश्व कनिष्क का है। कुंडल से हो गया कुंडल वन, मित्र से हो गया वसुमित्र, अश्व से हो गया अश्वघोष। और किसके टाइम में हुई थी बच्चों? कनिष्क के टाइम पे। ये ध्यान रखिएगा बच्चों कि चौथी बौद्ध संगीति में वसुमित्र थे अध्यक्ष और अश्वघोष थे उपाध्यक्ष। तो बच्चों ये है हमारी चारों TRICK। इन चारों TRICK को आप लाइन से उतार लीजिए, लाइन से नोट कर लीजिए इसको। पहली TRICK, राजगृह में महाराजा आजा। दूसरी TRICK, वैशाली सबका काल है। तीसरी TRICK, पटाओ मोगली अशोक को। और चौथी, कुंडल मित्र और अश्व किसका है? तो कनिष्क का है। तो बच्चों इसको फटाफट नोट डाउन कीजिए, फिर हम देखते हैं इस पे क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जाते हैं, आप उन क्वेश्चनों का जवाब दीजिएगा। इसको फटाफट नोट डाउन कर लीजिए बच्चों। तो बच्चों I hope आपको हमारी चारों TRICK समझ में आई हो। लगे हाथ साथ ही साथ हम इनके ये भी लिख देते हैं कि ये किस टाइम पे हुई थी। जो आपकी पहली बौद्ध संगीति हुई थी बच्चों, ये हुई थी चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, मतलब बीसी में। ये ठीक उसके सौ साल बाद तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व, मतलब बीसी। ये हुई थी आपको दो सौ पचपन ईसा पूर्व में, कहीं कहीं दो सौ उनचास, तो दो सौ उनचास या दो सौ पचपन ईसा पूर्व के आसपास ये हुई थी आपकी। और ये हुई थी आपकी ईस्वी की फर्स्ट सेंचुरी में, ईस्वी की पहली शताब्दी में। समझे बच्चों? एक और बात जो मैंने आपको पहले बता चुका हूं कि जो शुरू की तीन बौद्ध संगति हुई थी वो कहाँ हुई थी? बिहार में। राजगृह, इसको आज के टाइम में राजगीर कहा जाता है, वैशाली और पाटलिपुत्र, ये तीनों बिहार में हुई थी। और चौथी बौद्ध संगति कुंडलवन, कहाँ पे बच्चों? कश्मीर में हुई थी। तो चलो बच्चों, जैसे कि अब अगर मैं इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आपसे पूछता हूं तो हो सकता है कि आप इनका जवाब दे पाओ, लेकिन आपको क्या करना है, बस इन चारों TRICK को एक बार दिमाग में ध्यान से बिठाना है। इसको अगर आप याद करना चाहो कि जो इनके शासक थे, तो इनके शासक को याद करने की भी एक TRICK है। अगर आप थोड़ा दिमाग लगाओ, जैसे मैं यहीं पे लिख देता हूं, कैसे हम बोल सकते हैं, अका अका। ठीक है बच्चों, क्या अका अका, इससे आपको और अच्छे तरीके से याद रहेगा। जैसे पहला आ, जो पहले इस आ का मतलब है वो क्या है? अजातशत्रु। मतलब पहली बौद्ध संगति किसके शासन में हुई थी बच्चों? अजातशत्रु के टाइम में। का, का से हो गया कालाशोक। ठीक है बच्चों, दूसरी बौद्ध संगति कालाशोक के टाइम पे, तीसरे के टाइम अशोक थे राजा, और चौथे के टाइम कनिष्क। तो अगर आप अलग से याद करना चाहते हो कि किस संगति के टाइम पे कौन शासक था, तो उसके लिए क्या TRICK है? अका अका, अजातशत्रु, कालाशोक, अशोक और कनिष्क। बाकी ये चार TRICK मैंने आपको लिखवाई, इन चार TRICK को कॉपी में नोट कीजिए और बार बार पढ़िए, आपको जरूर ये चीज़ समझ में आएंगी। तो ये थी बच्चों हमारी Buddhist Council की एक धुआंधार देसी TRICK। बच्चों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको हमारी ये TRICK बहुत अच्छी लगी होगी और आपको जीके के बारे में और रुचि पैदा हुई होगी। तो ये बौद्ध संगति मतलब Buddhist Council पढ़ने के बाद एक जवाब आप मुझे बताएंगे कि कौन सी बौद्ध संगति के बाद बौद्ध धर्म दो भागों में बट गया था। ये आपको जवाब कमेंट बॉक्स में मुझे करके दिखाना है। तो बच्चों अगर आपको हमारी ये TRICK थोड़ी देसी और थोड़ी हटके लगी हो तो इस वीडियो को अपने बाकी दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए और इस वीडियो को अपना अधिक से अधिक प्यार दीजिए और हमारे चैनल से जुड़े जुड़े रहिए ताकि समय-समय पर आने वाली ऐसी देसी TRICK आप उनको लगातार देखते रहें। तो मिलते हैं बच्चों अपनी अगली वीडियो में ऐसी कुछ शानदार ट्रिक्स के साथ। तब तक घर रहिए, सेफ रहिए और हमारी ट्रिक्स की प्रैक्टिस करते रहिए। धन्यवाद।